एच एक सौ सतासी। डार्लिंग, तुम्हें डर तो नहीं लगा ना? फॉक्सी ने लिटिल बन से पूछा। लिटिल बन ने अपना सिर हिलाया, उसकी बांह को कसकर पकड़ लिया। उसका चेहरा डरा हुआ नहीं लग रहा है, लेकिन कुछ हद तक उदास लग रहा है। वह केवल पाँच वर्ष का ही क्यों था? वह सचमुच जल्दी बड़ा होना चाहता है, ताकि वह उसकी रक्षा कर सके, न कि दूर से देखता रहे। केवल कुछ ही लोग जानते हैं कि यह मेरा पता है, जिन्होंने मुझे पैकेज भेजा है। हम, फॉक्सी एक बॉक्स उठाते हुए बुदबुदाती है। दुर्भाग्य से लेखन देखने में बहुत अस्पष्ट है। मोटिंग उससे पूछने ही वाला था कि क्या उसे चाकू की जरूरत है, लेकिन फॉक्सी ने कुशलतापूर्वक अपने हाथ से पैकेज को फाड़ दिया। यह शायद हर लड़की का जरूरी हुनर है। एक बहुत ही बढ़िया परफ्यूम है। इसके साथ ही एक बहुत ही सरल नोट है, जन्मदिन मुबारक हो। फॉक्सी ने ध्यान से परफ्यूम वापस रख दिया और फिर बात करना शुरू किया, यह मेरे चचेरे भाई का है। क्या मैंने आपको बताया कि मेरे चाचा का एक बेटा और तीन बेटियां हैं? बेटा उसका नहीं है और उसकी दो बेटियां एक नाजायज़ औरत से हैं। दरअसल मेरी चाची ने केवल एक बेटी, निंग त्यानिक्सिन को जन्म दिया। मोटिंग जियो थोड़ा शांत दिखते हैं। यह मूल रूप से चचेरे भाई का है। चचेरा भाई अच्छा है। फॉक्सी ने पहला पैकेज खत्म किया, फिर दूसरे पैकेज के साथ आगे बढ़ी। इस पर लिखावट स्पष्ट नहीं है, लेकिन इसमें कोई प्रेषक भी नहीं लिखा है। एक गुमनाम पैकेज। हम, मुझे हाल ही में बुरी तरह से हैक कर लिया गया है। इस बार मुझे एक गुमनाम पैकेज द्वारा ध्वस्त नहीं किया जाना चाहिए। इलेवन ने बॉक्स हिलाते हुए कहा। अंदर कोई आवाज़ नहीं है, वह कुछ भी नहीं सुन सकती। इस समय उसे पता चला कि हालांकि यह कार सैकड़ों हजारों कारों के समान एक बहुत लोकप्रिय मध्य श्रेणी की कार है, लेकिन इंटीरियर और निर्माण समान नहीं है। फॉक्सी अंततः ठीक हो गई और फिर उसने घबराते हुए मोटिंग को सामने से याद दिलाया, मोटिंग, तुम्हें सावधान रहने की जरूरत है। यदि वह पैकेज वास्तव में धमाके की आवाज़ के साथ उसकी आवाज़ फीकी पड़ गई। सेक्विन जैसी चमक फूटती है मोटिंग को घेर लेती है। एक क्षण बाद मोटिंग जियो का सिर और कपड़े उनसे ढके हुए थे। दूसरे लोग लोगों को मारने के लिए पैसे खर्च करते हैं, लोगों को मारने के लिए हीरों का इस्तेमाल करने से उसे क्या फ़ायदा। हालांकि कैरेट की संख्या ज़्यादा नहीं होती, लेकिन इतने कैरेट एक साथ होने पर कोई भी इसे रिंग में बना सकता है। इससे सैकड़ों हजारों पुरुष आएंगे और प्रस्ताव देंगे। न केवल मोटिंग जियो उनमें ढका हुआ है, पिछली सीट पर फॉक्सी और लिटिल बन भी प्रभावित हुए हैं और चमकदार क्रिस्टल से ढके हुए हैं।
फॉक्सी ने अपना चेहरा पोंछा, फिर लिटिल बन को भी अपना चेहरा पोंछने में मदद की। फिर वह मोटिंग की मदद करने के लिए तेजी से झुकी और उससे चिपकी हुई चीज़ों को हटाने में मदद की। मुझे क्षमा करें, मुझे क्षमा करें, क्या आप ठीक हैं? क्या वे आपकी आंखों में आ गए? फॉक्सी ने उसे खोला और पढ़ा, मेरे प्रिय, जन्मदिन मुबारक हो, क्या तुम जो देख रहे हो उससे संतुष्ट हो? वायस आप मोटिंग ने उसे थोड़ा जटिल रूप दिया। क्या आपको यह इस तरह पसंद है? फॉक्सी अवाक दिखी। क्या मैं ऐसा दिखाती हूँ जैसे मुझे ये पसंद है? जब मोटिंग ने ये सुना तो उसके मुंह पर मुस्कान आ गई। निःसंदेह वह यही चाहता था। ठीक है, वह शुरू होता है। इस समय उन्होंने रियरव्यू मिरर में एक कार की झलक देखी जो पूरे समय उनका पीछा कर रही थी। ऐसा लगता है कि यह मिस्टर स्मिथ की कार है। फॉक्सी ने देखा कि मोटिंग सही दिख रहा है। उसने उसकी दृष्टि का अनुसरण किया और कार भी ढूंढ ली। क्या तुम्हें चाहिए कि मैं उन्हें घुमा दूं? मोटिंग पूछता है। फॉक्सी ने इसके बारे में सोचा, फिर अपना सिर हिलाया। इसके बारे में भूल जाओ, वे हमें वैसे भी नहीं पा सकते। इसके अलावा लिटिल बन अभी भी कार में है। तेज गाड़ी चलाना बहुत खतरनाक है। दस मिनट बाद प्लेटिनम पैलेस में मोटिंग और उसकी मोटर बाइक से बेहद असंगत एक लग्जरी काली कार धीरे धीरे सामने वाले गेट की ओर चली गई। वे कुछ मीटर की दूरी पर थे जब गार्ड ने सम्मानपूर्वक सलामी दी, फिर शालीनतापूर्वक गेट खोल दिया और उन्हें अंदर जाने की अनुमति दी। बहुत पहले कार देखी नहीं जा सकती। फिर गेट के उद्घाटन का अनुसरण करने की कोशिश करते हुए मिस्टर स्मिथ को तुरंत रोक दिया गया। हेलो, कृपया मुझे पास दिखाओ, गार्ड ने व्यवसाय जैसी अभिव्यक्ति के साथ पूछा। मिस्टर स्मिथ उत्सुकता से कोने पर मुड़ती कार को देखकर अधीरता से उत्तर देता है, क्या पास? तुम्हारे पास पास नहीं है? गार्ड ने पूछा। तो फिर मुझे आपको प्रवेश देने के लिए किस निवासी को बुलाना चाहिए? मिस्टर स्मिथ ने भौहें चढ़ाते हुए कहा, वह कार आसानी से अंदर क्यों जा सकती है? वह निवासियों में से एक है, गार्ड ने उत्तर दिया। क्या? मिस्टर स्मिथ का चेहरा तुरंत बदल गया। ये गलत कैसे नहीं है? ये प्लेटिनम महल है, साम्राज्य के सबसे अमीर लोगों का जमावड़ा स्थल। कोई बाजार नहीं है। वह टूटी हुई कार वाली कुतिया यहाँ कैसे रह सकती है? क्या ये, क्या वह बटलर या विशेष सहायक है? इतने सारे उतार चढ़ाव के बाद आखिरकार तीनों आसानी से घर पहुंच गए। किराने का बड़ा बैग किचन में ले जाने के बाद सबसे पहला काम खाना बनाना नहीं, बल्कि नहाना है।
तीन लोग जिनके पास चमक, सेक्विन और छोटे हीरे के टुकड़ों की अलग अलग डिग्री की चिपचिपी परतें हैं। कुछ मदद की जरूरत। मोटिंग और लिटिल बन दोनों भी नीचे थे। आज कोई नौकर नहीं है, वे सभी छुट्टी पर हैं, मोटिंग ने कहा। अब जब आप आ गए हैं तो क्या आपके पास एप्रन है? जब हम बाहर गए तो मैं एक लेना भूल गई। वहाँ होना चाहिए, मोटी ने उत्तर दिया। हाल ही में खरीदे गए किराने के सामान के बैग से उसने एक प्लास्टिक पैकेज निकाला। इसे खोलने पर अंदर एक ही स्टाइल के तीन एप्रन हैं, दो बड़े और एक छोटा। हूँ, आपने इसे कब खरीदा? केकड़े बेचने वाली एक छोटी लड़की ने हमें ये दिया। ओह, ठीक है। वास्तव में अब इस तरह की चीज़ कौन देता है? फॉक्सी आह भरी, डार्लिंग, एप्रन पहने हुए भी तुम अभी भी बहुत प्यारे लग रहे हो। नहीं, नहीं, मैं तस्वीरें लेने की इच्छा को दबा नहीं सकती। उद्धरण चिन्ह। फॉक्सी ने काफ़ी पिक्चर्स क्लिक किए, फिर खाना रेडी करना शुरू किया। तीनों के समन्वय से जल्द ही भोजन से भरी एक मेज तैयार हो जाती है। नमक और काली मिर्च ट्रॉटर्स, माओताई क्राफिश, मसालेदार स्वाद वाला केकड़ा, मेमने का भुना हुआ पैर, तला हुआ स्टेक। मांस के व्यंजन ज़्यादातर छोटे बन के लिए होते हैं जो अभी भी थोड़े पतले होते हैं, और मोटी के लिए होते हैं जो आमतौर पर काम से थक जाते हैं। रंग बिरंगे व्यंजनों से सजी मेज को देखकर और उन्हें चखकर मोटी काफ़ी आश्चर्यचकित लग रहे हैं। मैं एक अच्छा रसोईया हूँ। क्या आप एक रेस्तरां शुरू करना चाहते हैं? मोटीन ने हैरान होकर पूछा। यह एक मूर्खतापूर्ण और भोला विचार था कि यदि आप किसी आदमी को उसके पेट से पकड़ते हैं तो आप उसके दिल को पकड़ सकते हैं। मुझे कुछ भी पता नहीं था, फॉक्सी अचानक रुक गई। उसने लिटिल बन पर नज़र डाली। उसने देखा कि उसका ध्यान सूप के बर्तन को घूरने पर था। फिर वह मोटी की ओर झुकी और धीमी आवाज में बोलना जारी रखा। लेकिन जैसा कि हर कोई जानता है कि नाभि के तीन इंच नीचे वह जगह है जहां आदमी का असली दिल होता है, बेल्ट के नीचे की चीज़। मैंने उसके लिए खाना बनाने, पत्नी बनने की तैयारी के लिए बहुत तैयारी की, लेकिन वह चाहता था कि बिस्तर पर उसके साथ नाला हो। आपको क्या पता? क्या ये बहुत दुखद नहीं है? अफसोस की बात है, उसे इसका पछतावा होगा, मोटी ने सच्चाई से सांत्वना भरे स्वर में कहा।
फॉक्सी ने स्वीकार किया कि उसने वास्तव में उसे सांत्वना दी थी और हल्के से हंसी। मोटीन ने टोकरी पर नजर डाली, हमने कोई सब्जी नहीं खरीदी। मैंने कोई नहीं खरीदा, फॉक्सी ने आश्चर्यचकित होकर उत्तर दिया। फूल गोभी नहीं, मूली नहीं। आप कुछ लेने के लिए मोजिंग के बगीचे में क्यों नहीं जाते? क्या उसके पास ऐसी कोई चीज़ है? फॉक्सी ने आश्चर्य से पूछा। हाँ, उसके आंगन में सब्जियों का एक ग्रीन हाउस है। ये बहुत अच्छा है। कोई चिंता नहीं, हम पीछे से जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ छोटी झाड़ियाँ हैं। चुपचाप मो जिंग के पिछवाड़े में सब्जियों के स्थान पर चली गई। आश्चर्यजनक रूप से सब्जियां अच्छी लगती हैं। बैंगन सुपरमार्केट के बैंगन की तुलना में वास्तव में रसदार और ताज़ा दिखता है। बेशक ऐसा इसलिए भी है क्योंकि इन्हें ताज़ा चुना गया है। वह लड़का मो जेंग यहाँ छुपकर अच्छी चीज़ें खा रहा है। उन्हें अचानक एक तेज चेतावनी वाली आवाज़ सुनाई दी। क्या बात है? उनके पीछे जोर से चिल्लाने की आवाज़ आई, चोर! कौन सा छोटा चोर मेरा खाना चुराने की हिम्मत करता है? एह, फॉक्सी, लिटिल बन भाग गए। मोजेंग ने उसे कड़वाहट से घूरते हुए कहा, तुम बेवकूफ़ हो। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मुझे अपने हाथ में फूल गोभी, पत्ता गोभी, शलजम के सारे साग वापस दे दो। ये सभी पौधे मेरी अपनी प्रजाति के हैं। मैं व्यक्तिगत रूप से इन्हें पानी देता हूँ और खाद देता हूँ। हर दिन मैं उनके लिए संगीत बजाता हूँ, उन्हें कहानियाँ पढ़ता हूँ और उन्हें चुटकुले सुनाता हूँ। वे मेरा गौरव और आनंद हैं। वे सोने से सौ गुना अधिक कीमती हैं। आपने उन्हें किसी और के घर में इतना बड़ा या इतना रसदार होते नहीं देखा होगा। इसे सामान्य व्यंजनों में डालना बहुत बड़ी बर्बादी होगी। फॉक्सी, उसने सोचा कि वह उन्हें इसलिए उगा रहा है क्योंकि वह उन्हें खाना चाहता था। उन्हें तुरंत नीचे रखो, फॉक्सी ने पलक झपकते हुए कहा, बहुत देर हो गई है। मैंने उन्हें पहले ही चुन लिया है। क्या आप चाहते हैं कि मैं आपको उनके लिए पैसे दूं? आप वास्तव में मेरे छोटे बच्चों का अपमान करने के लिए पैसे का उपयोग करने का साहस कर रहे हैं। फॉक्सी, मैं तुमसे लड़ूंगा। फॉक्सी ने घबराकर लिटिल बन को खींच लिया। भागो, वह चिल्लाए और दोनों हौंफते हुए भाग गए। फॉक्सी घर के दरवाजे की ओर बढ़ी और पुकारने लगी, मोटिंग, और उसके पीछे छिप गई। तभी मोजिंग शिकायत करने लगा, भाई, आप नहीं जानते लेकिन आपके परिवार के वे दो शरारती बच्चे वास्तव में मेरे सब्जियों के बागानों में गए और मेरा खाना चुरा लिया। मोटिंग, मैंने उन्हें भेजा था। मोजिंग, वास्तव में आप शरारती बच्चों के पीछे एक शरारती माता पिता हैं। भैया, क्या आपने आज सभी नौकरों को छुट्टी नहीं दी? तो फिर खाना किसने बनाया? मैंने किया। फॉक्सी ने तुरंत अपना हाथ उठाया। तुम खाना बना सकते हो? क्या हम वास्तव में खाना खा सकते हैं? उसे मेज पर ले जाकर परिणाम स्पष्ट थे। रसोई की मेज एक रेस्तरां के प्रमुख शेफ के समान व्यंजनों से ढकी हुई थी, जिससे मुझे अवाक रह गया। क्या तुमने सचमुच इसे बनाया है? फॉक्सी ने चुराई हुई सब्जियां ली और तुरंत उन्हें तल दिया। ओह, क्या ऐसा है? फॉक्सी ने स्वादपूर्वक एक भौं उठाए, फिर कुछ चावल और मांस उठाया और मोजिंग के मुंह में भर दिया। अध्याय एक सौ बानवे, मेरी भावी भाभी, तुमने मेरे मुंह में क्या डाला? जहर। मोजिंग इसे उगलने ही वाला था, लेकिन एक सेकंड में उसका चेहरा बदल गया। उद्धरण चिन्ह विस्मयादिबोधक चिन्ह, ये सचमुच अच्छा है। यह क्या है? बाहर से कुरकुरा, लेकिन जब मैंने इसे काटा तो यह मेरे मुंह में पिघल गया। ये स्वादिष्ट है। यह इतना स्वादिष्ट कैसे हो सकता है? तुम्हें अभी भी लगता है कि पेट अब बेकार है? फॉक्सी ने अपनी बाहों को पार किया और शांति से पूछा, अगर मेरी पत्नी खाना पकाने में इतनी अच्छी होती तो मैं निश्चित रूप से हर दिन खाना खाने के लिए घर जाता। पहले तो उसे अपने भाई के प्रति सहानुभूति महसूस हुई, लेकिन अब फॉक्सी से शादी करने में कुछ योग्यता थी। मो जिंग ने फोटो क्लिक की और फैमिली ग्रुप में सेंड कर दी। मास्टर मो बुरा नहीं है। मैडम मो, आया, ये लड़की सचमुच बुरी नहीं है। आजकल इतनी लड़कियां नहीं हैं जो खाना बना सकें। अध्याय एक सौ तिरानवे, तुम्हारे जाने के बाद मैं क्या करूँगा? मो जिंग, मेरा बेचारा छोटा दिल, क्या तुम्हारी पत्नी ने मुझे केवल एक रिब भी नहीं खिलाई? और इसके लिए भी आपको तुरंत बदला लेने की ज़रूरत थी। ये सुनकर फॉक्सी आश्चर्यचकित रह गई। लिन झिझी, लिन झिझी, जिसने अकेले ही लेंग मन्युन जैसे किसी व्यक्ति को अंतर्राष्ट्रीय फिल्म star बना दिया, वह मेरी मैनेजर है। लॉर्ड बॉस, मुझे मत बताओ कि आपने मेरे लिए पिछला दरवाज़ा फिर से खोल दिया है।
क्या लिन झिझी केवल लेंग मन्यून का प्रबंधन नहीं कर रहे हैं और किसी नए कलाकार को नहीं ले रहे हैं? ऐसा लग रहा था जैसे उसके भाई का दिल फॉक्सी पर जीवन भर के लिए आ चुका था। ये देखकर कि फॉक्सी हर गुजरते दिन के साथ अपने भाई पर अधिक भरोसा करने लगी थी, उसे लगा कि वह दिन अब ज़्यादा दूर नहीं है जब वह उसे अपनी भाभी कह सकेगा। लिटिल बन पूरे दिन कड़ी मेहनत करने के बाद जल्दी सो गया। मोटिंग दरवाजे के बाहर लगे तख्ते पर झुका हुआ था और जब उसने दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनी तो उसने ऊपर देखा। छोटा बन सो रहा है। हाँ, गहरी नींद में सो रहा है। आज के लिए तुम्हारा धन्यवाद। कुछ नहीं, मैंने भी अच्छा समय बिताया। मोटी ने भौहें सिकोड़ ली, फिर मना कर दिया, नहीं। क्यों नहीं? फॉक्सी को समझ नहीं आया। मोटी ने उसकी ओर देखा और उसकी उपस्थिति के बारे में उदासी का भाव बना हुआ था। अगर तुम अब उसे इतना अच्छा खाना खिलाओगे तो तुम्हारे जाने के बाद मैं क्या करूँगा? तुम्हारे जाने के बाद मैं क्या करूँगा? ये किसी भी सामान्य वाक्य की तरह लग रहा था, लेकिन इसके पीछे का अर्थ उसके दिल पर एक भारी हथौड़े की तरह जोर से लगा। अध्याय एक सौ चौरानवे, कंपनी में पहला दिन। कल रात मोटी की बातें सुनने के बाद फॉक्सी को ठीक से नींद नहीं आई। उसे पूरी रात अजीब सपने आते रहे, यहाँ तक कि उस रात का भी सपना आया। फॉक्सी ने लिटिल बन को चूमा और बिग बॉस को प्रणाम किया, लेकिन वह उनकी आंखों में देखने में असमर्थ रही। जैसे ही वह ग्लोरी वर्ल्ड बिल्डिंग में दाखिल हुई, मो जेंग के निर्देशों का पालन करते हुए फॉक्सी सीधे सत्रहवीं मंजिल पर लिफ्ट ले गई और स्तर पर आखिरी कार्यालय तक पहुंच गई। अंदर आओ, अंदर एक महिला ने औपचारिक स्वर में कहा। उसने काले फ्रेम का चश्मा और शैंपेन रंग का सूट पहने एक महिला को डेस्क पर बैठे देखा। हेलो सिस्टर लिन, मैं फॉक्सी हूँ, मैं ड्यूटी पर रिपोर्ट करने आई हूँ। हेलो फॉक्सी, आज से मैं आपका मैनेजर हूँ, लिन झिझी। मुझे लगता है कि आप पहले से ही जानते हैं कि मैं नए कलाकारों को नहीं ले रही थी, लेकिन अब जब मन्युन ने सेवानिवृत्त होने का फैसला किया है, तो कंपनी को उनके उत्तराधिकारी के लिए एक नए व्यक्ति को तैयार करने की जरूरत है, लिन झिझी ने सरलता से समझाया। उसके सामने वाली लड़की लेंग मन्युन से बिल्कुल अलग थी, जो दिखने में सीधी सादी थी।
पहली नज़र में ये लड़की सुंदर थी और यह साधारण और बेलगाम सुंदरता थी। लिन झिझी की बातें सुनकर फॉक्सी थोड़ा चिंतित हो गई। उसे लेंग मन्युन के उत्तराधिकारी के रूप में पाला पोसा जाना था। इसी समय किसी ने दरवाज़ा खटखटाया और एक गोल मटोल, मिलनसार दिखने वाली लड़की अंदर आई। ये वह सहायक है जिसकी व्यवस्था मैंने आपके लिए की है। सिस्टर शी, नमस्ते, मैं हूँ ताओ हूँ, आप मुझे लिटिल पीच कह सकती हैं। लड़की ने डरते डरते अपना परिचय दिया। नमस्ते। फॉक्सी के मन में अपने गोल मटोल छोटे सहायक की पहली छाप बहुत अच्छी पड़ी। अध्याय एक सौ पचानवे, आज तक अनुमति नहीं है। सहायक का परिचय कराने के बाद लिंग झिझी ने उसे चाबियों का एक गुच्छा दिया। ये वह अपार्टमेंट है जिसकी व्यवस्था कंपनी ने आपके लिए की है। जितनी जल्दी हो सके अंदर चले जाओ। अपनी आंख के कोने से फॉक्सी ने चाबी पर उकेरे हुए छोटे अक्षरों की झलक देखी, रीगल रिवेरिया होटल। ईश्वर, कंपनी में एक नवागंतुक के लिए रीगल रिवेरिया होटल में ठहरने की व्यवस्था कर रहे हैं। बी सिटी में सबसे महंगा विला आवास प्लेटिनम पैलेस था और सबसे महंगा अपार्टमेंट भवन रीगल रिवेरिया होटल था। दोनों मो कॉरपोरेशन द्वारा विकसित परियोजनाएं थीं। उसे याद आया कि नाला भी रीगल रिवेरिया होटल में रिहाटी। जैसा कि अपेक्षित था, ग्लोरी वर्ल्ड के पास बहुत पैसा था। फॉक्सी थोड़ी परेशान लग रही थी। धन्यवाद सिस्टर लिन, लेकिन मैं फिलहाल अंदर जाने में सक्षम नहीं हो सकता। लिंग जिझी ने उस पर एक नज़र डाली। क्या आपका कोई प्रेमी है? ये देखकर कि लिंग जिझी ने गलत समझा है कि वह एक प्रेमी के साथ रह रही है, उसने जल्दी से समझाया, नहीं, किसी प्रेमी के कारण नहीं। लिंग जिझी ने उसके बाद कोई और सवाल नहीं पूछा, लेकिन वह गंभीर दिखी। जब तक आप अपने दिल में इसके बारे में स्पष्ट हैं, मैं आपके निजी मामलों में ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करूंगी। इसके बाद लिंग झिझी ने उसे कंपनी के नियमों और विनियमों के बारे में जानकारी दी और उससे एक दस्तावेज सौंपा। आज स्टारलाइट एंटरटेनमेंट ये घोषणा करने के मुख्य इरादे से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर रहा है कि उन्होंने आपको ब्लैकलिस्ट कर दिया है। हम अपनी ओर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने जा रहे हैं। कल सुबह नौ बजे होंगे। ये वह प्रक्रिया और मामले हैं जिन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। साथ ही ऐसे प्रश्न भी हैं जो पत्रकार प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछ सकते हैं।
वापस जाओ और इसे ध्यान से पढ़ो। फॉक्सी ने दस्तावेज लिया। सिस्टर लिन, चिंता मत करो, मैं अच्छा प्रदर्शन करने की पूरी कोशिश करूंगी। मम्मा, आप जा सकते हैं। ठीक है, फिर बाद में मिलते हैं, सिस्टर लिन। वापस जाते समय फॉक्सी ने उत्साहपूर्वक ऑटो ड्राइव फंक्शन का प्रयास किया और अपनी स्थिति और नेविगेशन निर्धारित करने के बाद कार अपने आप चलने लगी। वह ड्राइवर की सीट के सामने झुक गई और जो चाहती थी वही करने लगी। जैसी कि उम्मीद थी, ये बहुत बढ़िया था। अध्याय एक सौ छियानवे, पूर्ण विप्लव। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद नेटिजन्स का गुस्सा अभूतपूर्व ऊंचाई पर पहुंच गया था। स्टारलाइट एंटरटेनमेंट ने बहुत अच्छा काम किया, इस तरह की गर्ल को वास्तव में ब्लैकलिस्ट किया जाना चाहिए। मुझे लगता है कि नाला बहुत नर्म दिल है, उसे उसके खिलाफ मामला दर्ज करना चाहिए। इतना ही नहीं, अगर कोई फॉक्सी के लिए खड़ा होता तो हर कोई उस व्यक्ति पर हमला करने के लिए दौड़ पड़ता, जिससे किसी को भी असहमत होने की हिम्मत नहीं होती। अभी मो जिंग ने वेबो पर एक संदेश पोस्ट किया था। Fancy little carp prince, partner Foxy, हमारे ग्लोरी वर्ल्ड परिवार में आपका स्वागत है। टिल्डेड फॉक्सी। फॉक्सी संदेश को बड़ी बड़ी आंखों से देखना बंद नहीं कर सकी। उसने ये भी सोचा कि शायद उसने इसे गलत पढ़ा होगा। मो जिंग ये लड़का, क्या वह कुछ ज़्यादा ही हाई प्रोफाइल नहीं था? जैसे ही इसे पोस्ट किया गया, पूरे वेबो में विस्फोट हो गया और सभी नेटिजन्स उमड़ पड़े। मैंने क्या देखा? फॉक्सी वह वास्तव में ग्लोरी वर्ल्ड एंटरटेनमेंट में शामिल हो गई। मैं इस पर विश्वास नहीं करता, मैं इस पर विश्वास नहीं करता, मैं इस पर विश्वास नहीं करता। किसी ने अवश्य ही मेरी प्यारी छोटी काप का खाता हैक कर लिया होगा। ये तो होना ही चाहिए। Closing square bracket. मैंने हमेशा मो जिंग के बारे में अच्छा सोचा, मैंने कभी नहीं सोचा था कि वह पर्दे के पीछे उसकी मदद करेगा। अब मोटिंग मो जिंग के वीबो पोस्ट को अग्रेषित किया था और कुछ शब्द भी टाइप किए थे, स्वागत है फॉक्सी। यह अब केवल जैसी साधारण बात नहीं रह गई थी। वीबो पर ट्रैफिक तुरंत बढ़ गया। सिस्टम लोड सहन नहीं कर सका और ठीक होने से पहले कई मिनट तक क्रैश भी हुआ। अध्याय एक सौ सत्तानवे, जो सेक्स के वशीभूत हो गया है, वह आप ही हैं। संक्षेप में, मोटी द्वारा पोस्ट को अग्रेषित करने के बाद जनता की राय, जो पहले एक तरफा थी, पीछे हट गई थी और नेटिजन्स ने तटस्थ रुख अपनाना शुरू कर दिया था और अंततः अपने होश में आना शुरू कर दिया था।
इस बीच मो निवास के नीचे के बैठक कक्ष में मो जिंग अपना सेलफोन पकड़े हुए था और सोफे पर चिल्लाते हुए घूम रहा था। ये कमीने कितनी गंदगी फैला रहे हैं। सेक्स से मेरा सिर कैसे घूम सकता है, लेकिन आप ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। यह अन्याय बहुत ज़्यादा है। जो कामवासना के वशीभूत हो गया है वह तुम हो। ये तुम हो, तुम हो, तुम हो। ओह, यह मध्य ग्रीष्म ऋतु में बर्फबारी है। मेरे साथ अन्याय हुआ है। मेरे साथ दुई दो से भी अधिक अन्याय हुआ है। जैसे ही वह चिल्ला रहा था, फॉक्सी वापस आ गई। दूसरे युवा मास्टर, मैं आपको दूर से चिल्लाते हुए सुन सकती हूँ, आप क्या कर रहे हैं? कुछ नहीं। मो जिंग तुरंत उठ बटा। भले ही उसके साथ अन्याय हुआ हो, वह ये नहीं कह सकता था। मोटिंग, जिसने सैकड़ों बार इधर उधर घूमते हुए मोजिंग पर एक भी नज़र नहीं डाली थी, उसने तुरंत उस किताब से अपना सिर उठाया जो वह पढ़ रहा था। आप वापस आ गए हैं। क्या आपने लिंग झिझी को देखा है? फॉक्सी ने उत्साह से सिर हिलाया। हाँ, सिस्टर लिंग बहुत अच्छी है और बिल्कुल उसी प्रकार की है जो मुझे पसंद है। जब मैं उसका कोल्ड फेस देखा थी तो मुझे सुरक्षित महसूस होता है। मोटिंग, ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन जब उसने ये सुना तो उसे असुरक्षित महसूस क्यों हुआ? इन शब्दों के साथ फॉक्सी ने तुरंत मो जिंग को देखा। उद्धरण चिन्ह। मो जिंग ने उस पर चतुराई भरी नजर डाली। बेशक यह आपकी लोकप्रियता बढ़ाने के लिए था। देखो अब तुम कितने मशहूर हो, हर कोई तुम्हारे बारे में बात कर रहा है। उन्हें उम्मीद थी कि नेटिजन्स नाराज होंगे, लेकिन उन्होंने यह नहीं सोचा था कि उनका दुर्व्यवहार इतना भद्दा होगा, उस दिशा में सोचते हुए भी नहीं सोचा था। अभी अभी उन कमेंट्स को पढ़कर उनके भाई का चेहरा हरा हो गया था। फॉक्सी द्वारा अपने वीबो अकाउंट पर पोस्ट करने के बाद मो जिंग ने इसे आगे बढ़ाया और कुछ ही समय बाद लिंग झिझी ने भी ऐसा ही किया। इस समय उसके सेलफोन की स्क्रीन पर एक इनकमिंग कॉल फ्लैश हुई। कॉल आईडी जियांग मुए। अध्याय एक सौ अट्ठानवे। उसने मेरे सामने ही तुम्हें चूमा। अरे जियांग, फॉक्सी, आपने वास्तव में ग्लोरी वर्ल्ड के साथ कंट्रैक्ट किया है। आपने मुझसे इस पर चर्चा क्यों नहीं की? क्या तुमने वही ईमेल देखा जो मैंने तुम्हें भेजा था या नहीं? जियांग मुए ने दहाड़ लगाई। एह, क्या आप व्यस्त नहीं हैं? मैं तुम्हें परेशान नहीं करना चाहती थी। वैसे भी इसका आपके द्वारा मुझे भेजे गए ईमेल से क्या लेना देना है? जियांग मुए की आवाज़ सचमुच बहुत तेज थी। फॉक्सी मोटिंग को देखकर अजीब तरह से मुस्कुराई और फिर फोन अपने साथ ऊपर ले गई।
भाई, ऐसा लगता है कि कोई आपके रास्ते में आना चाहता है। प्यार में प्रतिद्वंद्वी बहुत डरावने थे। फोन पर जियांग मुए अपने पूरे गुस्से से मरने वाला था। अभी तक आपने ईमेल नहीं देखी। मुझे अफसोस है कि मैं भूल गई। क्या ये बहुत महत्वपूर्ण है? मुझे लगा कि यह कोई और स्पूफ वीडियो या कुछ और है। जियांग मोए ने गहरी सांस ली और बहुत धीरे से कहा, आप अभी तुरंत तुरंत इसी क्षण अपना इनबॉक्स खोलें और देखें कि मैंने आपको क्या भेजा है। फोन मत लटकाओ, इसे अभी खोलो। ठीक है, ठीक है। इसमें एक छवि और एक ऑडियो फाइल थी। उसने सबसे पहले छवि खोली। यह एक वीचैट चैट का स्क्रीनशॉट था। चैट को देखते हुए उसने देखा कि यह मोटिंग, मो परिवार के दो बुजुर्ग और मो जिंग थे। क्या आप इसे देख रहे हैं? जियांग मोए ने उससे आग्रह किया। हाँ। कुछ सरसराहट की आवाज़ों के बाद जियांग मुए की आवाज़ बाहर आई। अंकल फॉक्सी के प्रति आपके इरादे वास्तव में क्या हैं? मोटिंग का लहजा सुस्त और खतरनाक दोनों था। मैंने सोचा था कि मैं पहले से ही काफ़ी स्पष्ट था, लेकिन चूंकि आप अभी भी नहीं समझे हैं। उसने तीन सेकंड तक प्रतीक्षा की, जो तीन शताब्दियों के समान महसूस हुआ। फिर आखिरकार मोटिंग की आवाज़ फिर से सुनाई दी। उन्होंने कहा, समझे। फॉक्सी असमंजस में थी। कौन सी स्थिति? समझते क्या हैं? उसने तुम्हें मेरे सामने चूम लिया। अध्याय एक सौ निन्यानवे, केवल अपनी परवाह मत करो। क्या क्या? फॉक्सी चकित थी। मुझे भी इस बारे में कैसे नहीं पता। जियांग मुए ने उसे याद दिलाया, तुम उस रात नशे में थी। ये तब था जब प्रोडक्शन क्रू ने मेरे स्वागत के लिए डिनर किया था। आखिरकार फॉक्सी को याद आ गया। ये वह रात थी जब वह गलत कमरे में चली गई थी और झू जियांग चेंग ने उसका फायदा उठाने की कोशिश की थी। ये देखकर कि फॉक्सी ने कुछ देर तक कुछ नहीं कहा, जियांग मुए, जो शुरुआत में बहुत आशान्वित नहीं थी, और भी निराश हो गई। तुम्हें अभी भी मुझ पर विश्वास नहीं है, क्या यही बात है? फॉक्सी ने अपना फोन उठाया और तुरंत मोटिंग को एक वीचैट संदेश भेजा। बॉस, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की योजना को पढ़ना और याद रखना चाहती हूँ, इसलिए आज रात के खाने के लिए मुझे बुलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने यह जताने की बहुत कोशिश की कि कुछ भी गलत नहीं है। इसके साथ ही वह बताने में सक्षम नहीं होना चाहिए, है ना? नीचे लिविंग रूम में मोटिंग ने वीचैट संदेश देखा जो फॉक्सी ने उसे भेजा था। उसने अपनी आंखें थोड़ी ऊपर उठाईं और चेहरे पर एक अस्पष्ट अभिव्यक्ति के साथ फॉक्सी के कमरे की दिशा में देखा।
अध्याय 200, एक गंभीर हिट। फॉक्सी को लगा लिटिल बन बहुत देर से आया नहीं है, यूज चेक करना चाहिए। मॉन्टिंग लिटिल बन को story सुना रहा था, जैसे कि उसने उसकी बात सुनी ही न हो। लिटिल बन ने क्यूब को अपने हाथों में घुमाना जारी रखा, इसे सेकंडों के भीतर इकट्ठा किया ताकि प्रत्येक चेहरे पर रंग मेल खा सके, इसे फेरने से पहले और इसे दोहराव और अथक प्रक्रिया में फिर से इकट्ठा किया। मोटिंग ने परी कथा की किताब उठाई जो फॉक्सी ने खरीदी थी। इसके कवर पर एक छोटे खरगोश और एक भेड़िए का रंगीन चित्र था। लू तिंगजियाओ ने भावहीन होकर पूछा, आप कौन सी कहानी सुनना चाहते हैं? लिटिल बन ने अंततः उसकी ओर देखने के लिए अपना सिर उठाया, लेकिन उसकी आंखें कुछ तिरस्कारपूर्ण लग रही थीं। मोटिंग ने अपनी भौहों के बीच की त्वचा पर चुटकी ली, फिर less than the prince greater than को उठाया। लिटिल बन खारिज करने वाला था। मोटिंग ने लेस देन समय का संक्षिप्त इतिहास ग्रेटर देन उठाया। लिटिल बन को अभी भी कोई दिलचस्पी नहीं थी। मोटिंग ने आखिरकार हार मान ली। घड़ी देखते देखते उसका चेहरा काला पड़ने लगा। अभी ग्यारह बजे हैं। ये देखते हुए कि मोटिंग अपना आपा खोने वाला था, फॉक्सी ने तुरंत खांसते हुए दरवाज़ा खटखटाया। लिटिल डार्लिंग, क्या तुम अभी तक सोए नहीं हो? जैसे ही उसने ये शब्द कहे, लिटिल बन, जो बिस्तर पर पहाड़ की तरह स्थिर था, ने रूबिक क्यूब को दूर फेंक दिया और एक छोटे बवंडर की तरह उसकी ओर भागा। वह उसके पैर से चिपक गया और अपना छोटा सिर पीछे झुका लिया। उसकी बड़ी अभिव्यंजक आंखें उसकी ओर झपकाने लगा। फॉक्सी ने अपनी छाती पकड़ ली, जैसे उसे कोई गंभीर चोट लगी हो। अध्याय 201, गुड नाइट। ये देखकर कि फॉक्सी आई थी, मोवाई राहत महसूस कर रहा था। आप क्या कर रहे हैं? ठीक है, मैंने लगभग पूरी बात याद कर ली है। लिटिल बन ने तुरंत उस रंगीन परी कथा की किताब को लेने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, जिसे उसने पढ़ने के लिए इशारा करते हुए अस्वीकार कर दिया था। हम कल रात जहां रुके थे वहां से आगे बढ़ रहे हैं, फॉक्सी ने पूछा। लिटिल बन के छोटे हाथों ने रजाई के किनारे को पकड़ लिया और उसने मीठे स्वर में सिर हिलाया। तो ठीक है, आज पढ़ते हैं लेस दैन एक विनम्र छोटा सफ़ेद खरगोश ग्रेटर दैन। फॉक्सी ने अपना गला साफ किया और कहानी सुनाना शुरू किया। गर्मी के दिन पक्षी पेड़ पर चिल्लाया, गर्म गर्म।
फूलों की खूबसूरत पोशाक पहने खूबसूरत छोटा सफ़ेद खरगोश पुल पर छलांग लगाते हुए गाना गुनगुना रहा था। यह मशरूम लेने जा रहा था। जब फॉक्सी कहानी पढ़ रही थी, मोटिंग उसके बगल में एक कुर्सी पर बैठ गया, अपना माथा झुकाकर चुपचाप उसकी नर्म, मधुर आवाज़ सुन रहा था। उसे समझ आ रहा था कि क्यों उसका बेटा हर रात सोने से पहले ऐसी बचकानी कहानियां सुनने पर जोर देता था। महत्वपूर्ण बात कहानी नहीं थी, बल्कि यह थी कि इसे कौन पढ़ रहा था। पाँच मिनट से भी कम समय सुनने के बाद लिटिल बन की आंखों में नींद आ गई। जल्द ही छोटा लड़का गहरी नींद में सो गया। लू तिंगजियाओ ने उसे गहराई से देखा। उद्धरण चिन्ह, बहुत देर हो गई है, मैं नहाने जा रही हूँ। बॉस, आपको भी जल्दी सोना चाहिए। ठीक है। फॉक्सी चौंक गई और अवचेतन रूप से पीछे हट गई। मोटिंग इतना करीब आ गया कि वह उसके साथ लगभग आमने सामने था, लेकिन वह बस उसके पास चला गया, उसके पीछे लिटिल बन को चूमा और धीरे से कहा, शुभरात्रि। इस बीच रीगल रिवेरा होटल में पहले ही देर हो चुकी थी, लेकिन नाला के अपार्टमेंट में रोशनी अभी भी तेज थी और माहौल बेहद दमनकारी था। चांग ली और कुई कैजिंग सोफे के एक कोने में बैठे थे, दोनों में से किसी की भी आवाज़ निकालने की हिम्मत नहीं हो रही थी। चून की नौबत यहाँ तक आ गई थी, तो क्या वह उन्हें फिर से दोष देने जा रही थी? कौन उम्मीद कर सकता था कि स्टारलाइट से निकाले जाने के ठीक बाद फॉक्सी ग्लोरी वर्ल्ड एंटरटेनमेंट के साथ अनुबंध करेगी। अगर कोई और कंपनी होती तो उससे निपटना आसान होता। वे अन्य कंपनियां उस कलाकार को प्रमोट नहीं कर पाती जिसे स्टारलाइट ने ब्लैकलिस्ट कर दिया था। लेकिन ये ग्लोरी वर्ल्ड था। ग्लोरी वर्ल्ड के सामने स्टारलाइट एंटरटेनमेंट का बैन महज बेकार कागज का टुकड़ा था। चांगली नाला को सांत्वना देना चाहता था, उसे बताना चाहता था कि नाला इतनी बदनाम है कि ग्लोरी वर्ल्ड भी कुछ नहीं कर पाएगा। हालांकि वास्तव में उसमें कुछ भी कहने का आत्मविश्वास नहीं था। आखिरकार इस बार मोटिंग भी बाहर आ गया था। अध्याय 202, एक जीवनकाल की लाइनअप। स्टारलाइट की प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी अभी खत्म हुई थी, लेकिन ग्लोरी वर्ल्ड की प्रतिक्रिया इतनी तेज थी कि इसमें कोई संदेह नहीं हो सकता था कि यह पूर्व नियोजित था। चिढ़कर नाला पिंजरे में बंद जानवर की तरह टूटी हुई वस्तुओं के ढेर के बीच से गुजर रही थी।
ग्लोरी वर्ल्ड की प्रेस कॉन्फ्रेंस वास्तव में किस बारे में होनी चाहिए? तुमने कुछ नहीं सुना। चांगली ने अपना सिर हिलाया। उद्धरण चिन्ह। चांगली ने नाला की स्पष्ट रूप से अराजक उपस्थिति देखी और आह भरी। इससे पहले जब लिन झिझी भी लेंग मन्युन के प्रभारी थे, हमने लड़ाई की और उनकी भूमिका हासिल कर ली। हम संभवतः उससे कुछ कैसे सीख सकते हैं? नाला क्रोधित हो गई। ये काम नहीं करता, नहीं वह काम करता है। क्या हमें बस बैठकर सुबह होने का इंतजार करना होगा? चांगली को यह उत्तर देना अच्छा लगता कि वास्तव में वे बैठने और इंतजार करने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। अगली सुबह, पल होटल बैंक्वेट हॉल। सभी पत्रकार और मीडिया संवाददाता तैयार थे और उत्सुकता से मुख्य आकर्षण के आने का इंतजार कर रहे थे। काफ़ी समय से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को इतनी बड़ी खबर नहीं मिली थी। नौ बजे ग्लोरी वर्ल्ड के लोग एक एक कर अपनी सीट पर बैठ गए। बीच में फॉक्सी बैठी थी, उसके बाईं ओर लिंझिझी और दाहिनी ओर वकील चेंजिंग थी। जनसंपर्क विभाग के निदेशक लियांग फीक्सिंग और मो जिंग भी उपस्थित थे। अकेले लाइनअप ने पहले ही कई पत्रकारों को चौंका दिया था। ईश्वर, ये लाइनअप कितना कमाल की है, एक जीवन भर की श्रृंखला। हाँ, किसी कलाकार के लिए किस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तरह की भीड़ उमड़ी थी। अध्याय 203, एक विशाल कथानक का उलटफेर। बोलने वाले पहले व्यक्ति मो जिंग थे। सबसे पहले मैं आपको हमारे ग्लोरी वर्ल्ड के सबसे नए सदस्य फॉक्सी से मिलवाता हूँ। फोटोग्राफरों ने एक के बाद एक तस्वीरें खींची। मो जिंग ने आगे कहा, इसके बाद हमारे लेंग मन्युन के संबंध में कई नेटिजन्स द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर उनकी एजेंट मिस लिन झिझी द्वारा एक एक करके दिया जाएगा। उस समय एक रिपोर्टर ने बात करते हुए पूछा, हम केवल ये जानना चाहते हैं कि ग्लोरी वर्ल्ड बिना नैतिकता वाले कलाकार को क्यों साइन करना चाहता है और यहाँ तक कि उसे लेंग मन्युन के उत्तराधिकारी के रूप में स्थापित करना चाहता है। क्या ग्लोरी वर्ल्ड को डर नहीं है कि ऐसा करने से तुम बर्बाद हो जाओगे? अन्य पत्रकारों ने भी उनका समर्थन किया। क्या आप ग्लोरी वर्ल्ड का अच्छा नाम बर्बाद नहीं कर रहे हैं? एक भी सड़ा हुआ सेब पूरे बैरल को खराब कर सकता है। मो जिंग और चेन जिंग ने एक दूसरे को देखा। अब हम वकील चेन से सुनवाई करेंगे। कृपया शांत रहें। वकील चेन, वे सोच रहे थे कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक वकील को क्यों आमंत्रित किया जाएगा, इसलिए वे सभी उत्सुकता से चेन जिंग की ओर मुड़े।
चेन जिंग ने अपने सामने लैपटॉप स्क्रीन पर कुछ क्लिक करने के लिए अपने माउस का उपयोग किया, फिर सभी ने स्पीकर के माध्यम से एक आवाज़ सुनी। ये फॉक्सी नहीं थी। फॉक्सी वह नहीं थी जिसने मुझे रिश्वत दी थी। यह कोई और था जिसने मुझसे प्रॉप के साथ छेड़छाड़ करने के लिए कहा था। लेकिन मैं नहीं जानता कि वह व्यक्ति कौन है। मुझे सभी निर्देशों के साथ एक गुमनाम ईमेल प्राप्त हुआ और दस हजार युआन सीधे मेरे खाते में जमा कर दिए गए। उन्होंने कहा कि यह काम पूरा होने के बाद मुझे दस हजार और मिलेंगे। आवाज़ रुकी और तीन सेकंड का मौन हो गया, फिर दर्शक चिल्ला उठे। मो जिंग की आंखें ठंडी हो गईं। कृपया चुप रहो। पत्रकारों ने अपने सदमे पर काबू पाया और घूरते हुए गहरी सांस ली। फिर चेन जिंग के पीछे की बड़ी स्क्रीन दो छवियों को प्रदर्शित करने के लिए जल उठी। एक आईपी पता था जिसने गुमनाम ईमेल भेजा था। यह अप्रत्याशित रूप से रीगल रिवेरा होटल में था जहां नाला रह रही थी। दूसरी छवि उस गुमनाम खाते की थी जिसे क्रैक कर लिया गया था। ये नाला के सहायक कुई कैजिंग का था। उस क्षण चिल्लाहट को अब दबाया नहीं जा सका। हालांकि यह अभी खत्म नहीं हुआ था। चेन जिंग ने इसके बाद नाला के चोट का प्रमाण पत्र और उसके डॉक्टर की निदान रिपोर्ट प्रदर्शित की, जिससे साबित हुआ कि घटना के समय फॉक्सी ने तुरंत अपना हाथ वापस खींच लिया था। यह महसूस करने के तुरंत बाद कि कुछ गड़बड़ है, उसने अपनी ताकत वापस ले ली। परिणामस्वरूप नाला को केवल बहुत हल्की त्वचा की चोट लगी थी और वह उसी दिन अस्पताल छोड़ सकती थी। इसके बावजूद नाला अपनी गंभीर चोट और खून की कमी के कारण बहुत कमजोर होने का नाटक करते हुए कई दिनों तक अस्पताल में रही। सबूत प्रदर्शित करने के बाद चेन जिंग ने एक वकील का पत्र निकाला और कहा कि उसने फॉक्सी की निंदा करने के लिए नाला के खिलाफ औपचारिक शिकायत दर्ज की थी।